हमारे BTS मेंबर शुगा से रिलेटेड काफी सारी बातें पिछले महिने हुई थी कई लोगों को पता चला कि शुगा एक केस में उल्जे हुए हैं जहां से निकलना काफी मुश्किल था क्योंकि कई सारी रिपोर्टर शुगा के पीछे ही पढ़ गये थे उन्हाने तो हार दोकर यह सोची लिया था कि बस शुगा के पीछे पढ़ना है और उनको यूज करके बस पॉपलारिटी गेन करनी है इतनी सी बात थी लेकिन उस बात को खीचके इतना बड़ा बना दिया गया क्योंकि वो हमारे शुगा से रिलेटेड थी जबकि शुगा की तो ऐसी कोई गलती भी नहीं थी हाला कि दोस्तों आप में से कई सारे लोगों को पताई होगा कि यह केस पुलिस से ट्रांसफर होकर प्रोसिक्यूशन यानि केस लौ को चले गया था और उसके माद सभी लोग इंतजार कर रहे थे कि कोट अपना डिसीजन कब सुनाएगा तो कई सारे आर्मी जो की नहीं जानती है कि कोट की शुगा के केस पर फाइनल क्या डिसीजन सुनाया है वो मुझसे बार-बार पूच रहे थी कि आगे शुगा के केस का क्या हुआ और फाइनल अपडेट क्या है तो दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि शुगा के केस का फाइनल अपडेट अब क्या है क्या शुगा निर्दोशाबित हुए है या फिर उनको सजा मिलेगी या फिर आगे शुगा की लाइफ में क्या प्लानिंग रहेगी वो सब हम इस वीडियो में जानेगे तो आगे मिलने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी प्रेस कर दो तो दोस्तों जैसा कि आप सब को पता है हमारे शुगा से एक चोटी सी गलती हो गई थी लेगिन लोगों ने तो उस दिल का ताड़ बना दिया सबी लोग शुगा के पीछे पढ़ गए और न्यूज और मीडिया वालों ने तो भर-भर कर शुगा की इंसल्ट करी जिसके माद एक न्यूज वालों को तो माफी भी मांगनी पड़ी और कोट ने उनके उपर भारी फेनल्टी भी लगाई क्योंकि उन्हों ने गलत वीडियो यूज करके शुगा को एक्यूज किया था और फेक वीडियो दिखा कर ये बोला था कि ये शुगा की CCTV कैमरा फोटेज है जिसकी वज़े से शुगा की काफी बेजती हुई थी और कई लोग शुगा के उपर ये इलजाम लगा रहे थे कि शुगा जूट बोल रहे हैं जबकि शुगा ने ऐसा कुछ किया भी नहीं था हाला कि अगर आप सोच रहे हो कि अभी तक केस का कोई फाइनल वर्डिक क्यों नहीं आया और केस ने अपना कैसला क्यों नहीं सुनाया तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि कुछ में पहले न की सिल्सेर में ना बुलाया जाए और उनसे कोई और पूश्ता ना करी जाए तो कोट का आखरी पैसला यही था कि शुगा को को पेनल्टी और फाइंस लगेंगे तो दोस्तों यही था कोट का फाइनल वर्डिक शुगा के केस के लिए एंड में शुगा को कोई भी सजा नहीं मिलेगी बस उनको थोड़े से पेनल्टी को भरना पड़ेगा हाला कि कोट ने ओफीशली इसको नहीं सुनाया था ये हमें मीडिया वालों के थूही पता चला था इसलिए बहुत से लोगों को इसके बारे में नहीं समझ में आया और उनको लगा कि मीडिया वाले जूट बोल रहे हैं लेकिन इतने टाइम से शुगा के केस के उपर कोई और अपडेट नहीं आया है इसका मतलम यहीं हो सकता है कि यही कोट का रियल फैसला था बाकी आगे कुछ न्यूज आएगी तो मैं आपको सबसे पहले जरूर बताने की कोशिश करूँगी लेकिन उसके लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन को प्रेस कर दो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के साथ